हेलो स्टुडेंट्स वेलकम तो फिजिक्स वर्ल्ड फिजिक्स वर्ल्ड में आप सब लोगों का स्वागत है आज का स्पेशल वीडियो उन बच्चों के लिए जो इन लोगों को नीट का एक्जाम देना है नीट जी हां बिलकुल डॉक्टर बनने के लिए आपका जो एक्ज बार का जो एक्जाम है वह है 12 सेप्टैमबर दोजार ईकिस बिलकुल आप से सुन रहे है नीट की एक्जाम की डेट जो है वोदिकलेर वह चुकी है औरím साइध 2013 फिलब कर सकते हैं जो भी आप लोगों को complete details से वाप पर मिल जाएगी और form वगेरा सब फिलब कर दीजिए अब आप मेरी बात बहुत ध्यान से सुनों बेटा अब हमारे पास केवल और केवल देखो जुलाई से अगस्त अगस्त से सेप्टेमबर only 60 दिन है कितने दिन है हमारे पास में 60 दिन और इन 60 दिनों में सभी आज का दिन कट गिया है only 60 डेज हमारे एक्जाम में बच्चों के बहुत ज़्यादा मेसेज जा रहे हैं कि सर क्या पड़े क्या ना पड़े तो फिजिक्स की जो प्रॉब्लम है वो मैं आपकी सोल आउट क फिजिक्स की हम एक special बेच स्टार्ट करने जा रहे हैं देखो बेटा थोड़े टाइम का काम है अब आपको मेरी बात बहुत ध्यान से सुननी है no like no subscribe बहुत सब बाते पिछे रहे गई अब आप एक एसे मुकाम पर खड़े हैं जहापर आपको ते करना है कि क्या करना है और उसका नेगेटी होगे यानि तीन चार नंबर का आपका डिफ्रेंस आगे और आप दस अजार रेंक नीचा आजाओगे बैटा और आपका सेलेक्शन बूल जाओ और इन सब में केवल और केवल एक सब्जेक्ट है जो आपको पीछे रखता है और हो है फीजिक्स कौन सा सब पार्ती बन जाना है सेल्फिस बन जाना है पांच मिनिट इस वीडियो को पूरा देख लेना आपको सारी स्थिति क्लियर हो जाएगी हम लोग क्या कर रहे हैं यहां पर कि 30-35 बच्चों का एक नया बेच स्टाइट करने जा रहे हैं ओनली फोर नीट स्टुडेंट्स इंग को हम रखेंगे ठीक है ना ओनली 30-35 बच्चे अगर आपको यह कोर्स जोइन करना है तो यह नंबर है डबल एट सेवन फाइफ नाइन वन नाइन फाइफ फोर फाइल इस पर आप वोट्सप पर मेसेज कर सकते हैं फॉन कर सकते हैं और इस पूर्य कोर्स की जो फीज से ओनल आपको कैसे तेहरी करनी है इस समय आप लोगों को क्या करना है वह मैं आपको बता देता हूँ अब कोई भी बुक पढ़ने से कोई मतलब नहीं है बहुत सारी बुक्स है एक वीडियो में आपको डाल दूगा बाद में कि आपर कौन-कौन सी बुक्स आपको पढ़नी है ले पचे क्या कर रहे हैं तो चलिए हम इसका एक छोटा सा समाधान करते में आपको बता देता हूँ इस समय किताबे पढ़ने का कोई मतलब नहीं है कुछ भी मतलब नहीं किताबे पढ़ने का अब आप लोगों को इस कोर्स के थूरू हम चैप्टर वाइज जो यूनिट वाइ होगे सब्सक्राइब कर चैप्टर वाइज यूनिट वाइज टोपिक वाइज जो कोस्टन से याद आपको सिध्य कोस्टन प्रेक्टिस पर आना है जो गया जो होगया थिएओरी पड़नी नहीं पड़ी जो भी नहीं पढ़ी कोई दिकत नहीं है अब आपको केवल प्रेक्टिस करोगे उतना आपका वहाँ सवाल क्रेख होगा एक सवाल राइट करोगे दसजार रेंग ऊपर और बेटों बेटीों सब दो गंटे की लाइव क्लास भी होगी रिकॉर्डिंग क्लास भी होगी और इसके अंदर mcq आपको करवाये जाएंगे objective questions हर चेप्टर वाइज हर चेप्टर के 200-200 questions करवाये जाएंगे 11th class 12th class का complete syllabus है उसको conclude करके ठीके न और आपको per day 100-200 सवाल यानि कि 100 सवाल तो मैं आपको करवाऊंगा और 100 आपको homework के लिए दूँगा PDF तो उनको आपको solve करना है जो आपको को नहीं हमें पूछना है ठीके दो महीने केवल दो महीने आपको per day पांच गंटे physics को देने पड़ेंगे बेटा इस class के अलावा 5 गंटे आप physics को दोई पाओगे तो आपका selection हो सकता है ध्यान रखना हो सकता है क्योंकि देखो आप week नहीं हो जो दूसरे बच्चे सालों से तयारी कर रहे हैं जिन्होंने पिछले टाइम का अच्छा यूज किया ठीक है न तो अच्छी बात है उनका selection हो जाता है हम पीछे रहे जाते लेकिन ऐसा कोई जरूरी नहीं हम एक sleeper bus लेके चलेंगे पीछे से जो सबको overtake करती भी आगे निकल जाएगी तो अगर आपको ये neat का special 30-35 बच्चों का जो हमने course start किया है तो अगर आपको जोइन करना तो double eight seven five nine one nine five four five पर अभी क्या भी WhatsApp पर message करो call करो 21 रुपे फीज जमा करो और course जोइन करो कल साम चार बजे पहली क्लास है कल साम को चार बजे पहली क्लास है बेटा और ज्यादा से ज्यादा इस्टूडेंट्स तक ही वीडियो शेर करो थैंक्यू वेरी मच्च